Antibiotics के बारे में आपने कभी न कभी सुना ही होगा। ये वैसी दवाइयाँ होती है जिन्हें हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बीमारियों में यूज किया जाता है। जैसे सर्दी जुकाम है, एंटीबायोटिक ले लो, चोट लगी है, एंटीबायोटिक ले लो, बीमार पड़ गए, एंटीबायोटिक ले लो, और अगर बीमारी के बारे में पता ना चले तब भी एंटीबायोटिक ले लो। मतलब ये है कि इन्हें डॉक्टर तो प्रिस्क्राइब करते ही हैं, लेकिन बहुत सारे लोग सजेशन के बिना ही इसका यूज करने लग जाते हैं। ऐसा करना आपके लिए सही है या गलत, ये तो मैं आपको आगे बताऊंगा। इससे पहले ये जानते हैं कि एंटीबायोटिक्स होते क्या हैं। एंटीबायोटिक्स को एंटीबैक्टीरियल भी कहा जाता है। bacteria या बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए ये बहुत ही शक्तिशाली दवा है। ये अगर सही तरीके से लिया जाए तो आपकी जान बच सकती है, लेकिन अगर इन्हें सही तरीके से ना लिया जाए या जरूरत से ज्यादा लिया जाए तो इनका इफेक्ट भी कम हो जाता है और बहुत सारे side effects भी होने लगते हैं। इसीलिए एंटीबायोटिक्स का यूज कम से कम करना चाहिए और पूरी जानकारी होने के बाद या डॉक्टर के सजेशन से ही करना चाहिए। Azithromycin भी एक एंटीबायोटिक दवाई है जो गले के इन्फेक्शन, कॉमन कोल्ड, फ्लू और बहुत सारे प्रॉब्लम्स में दिया जाता है। मार्केट में ये अलग अलग ब्रांड नेम से मिलती है। आज मैं आपको इसके एक ऐसे ही ब्रांड एजी के बारे में सब कुछ बताऊंगा जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है। मैं बताऊंगा कि इसे किन किन प्रॉब्लम्स में लिया जा सकता है, इसका असर कितने दिन में दिखता है, इसे लेने से क्या क्या side effects हो सकते हैं, इसे कब तक लेना चाहिए और सबसे जरूरी इसे लेने का सही तरीका क्या है जिससे आपको पूरा फायदा हो। तो ये है एजी टैबलेट जो सिप्ला लिमिटेड कंपनी का ब्रांड है। इसके एक स्ट्रिप में पांच टैबलेट होता है जिसका प्राइस लगभग एक सौ सोलह रुपए है। इसके एक पत्ते में पांच ही गोली क्यों होती है ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये आपको केमिस्ट शॉप पे भी मिल जाएगी, ऑनलाइन भी मिल जाएगी, पर चूंकि ये एंटीबायोटिक है आपको इसे खरीदने के लिए डॉक्टर की पर्ची की जरूरत पड़ेगी। एजी के हर एक टैबलेट में 500 मिलीग्राम Azithromycin अवेलेबल है। ये एक macrolide ग्रुप का एंटीबायोटिक है। आज की डेट में इसे एडवांस जनरेशन macrolide भी कहा जाता है क्योंकि इसके काम करने का तरीका और एंटीबायोटिक से अलग है। ये बैक्टीरियल के ग्रोथ को रोक देता है by interfering with their protein synthesis. मतलब bacteria को प्रोटीन ठीक से नहीं मिल पाता तो या तो ये मर जाते हैं या फिर इनएक्टिव हो जाते हैं। एजी टैबलेट ज्यादातर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए दिया जाता है, जैसे कि ear, nose, throat, lungs, skins and eye. ये बड़ों और बच्चों दोनों के लिए सूटेबल है। इसे टाइफाइड फीवर, निमोनिया के कुछ केसेस में, साइनोसाइटिस में भी यूज किया जाता है और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जैसे गनोरिया में भी दिया जा सकता है। बहुत से लोग इसे खुद ही वायरल की वजह से जुकाम और फ्लू जैसी प्रॉब्लम्स में यूज कर लेते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। ये वायरल इन्फेक्शन के लिए नहीं है, ये बस बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करता है।
दोस्तों, इसका मिसयूज किया जाए या फिर ओवरडोज लिया जाए तो इसका साइड इफेक्ट भी हो सकता है, जैसे कि दस्त लगना, उल्टी होना, व्हाइट ब्लड सेल्स की मात्रा बढ़ जाना और पेट में दर्द होना। इसके अलावा और भी सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, तो ऐसे केसेस में आप इसे लेना बंद कर दें और डॉक्टर की सलाह लें। दोस्तों, जिन लोगों को एलर्जी है, लीवर डैमेज है, बैक्टीरियल डायरिया है, स्केलेटल मसल वीकनेस है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है या फिर इस मेडिसिन से रेसिस्टेंट डेवलप हो गया हो तो इसे सावधानी से ही यूज करें। तो चलिए अब जानते हैं कि इसको यूज करने का सही तरीका क्या है। इसका डोज हर बीमारी में अलग-अलग और पेशेंट पे डिपेंड करता है। जैसे कि अगर किसी को टॉन्सिल है तो रिकमेंडेड डोज है पहले दिन 500 मिलीग्राम एक बार, फिर दूसरे दिन से पांचवें दिन तक 250 मिलीग्राम एक बार। इसका कोर्स 5 दिन का होता है, इसीलिए इसके एक स्ट्रिप में 5 टैबलेट अवेलेबल होता है। तो ये था एजी टैबलेट के बारे में सब कुछ। एक बात और, चाहे कोई भी एंटीबायोटिक हो, इसे खुद से नहीं लेना चाहिए। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप इसे लाइक करें और बने रहें इन्फो हब के साथ अपने हेल्थ से रिलेटेड सभी जानकारी के लिए।